Hello and welcome back, मैं आपका दोस्त चांद और आप देख रहे हैं टेक्निकल फार्मर। तो आज इस वीडियो में हम अपना Riconstruction ka kam start हो चुका है, उसकी पूरी वीडियो दिखाएंगे और बताएंगे आपको कि किस तरह से आपको पोल्ट्री फार्म बनाना है, कि आपको पूरा पूरा इससे एक मॉडल मिल जाएगा कि किस तरह से आप पोल्ट्री फार्म बनाएं और कैसे आपको बनाना चाहिए। क्योंकि जो भी नए पोल्ट्री फार्मर हैं वो बड़ा कंफ्यूज रहते हैं, कौन सा एंगल लगाएं, कौन से पाइप लगाएं, ये ग्रेट का बनाएं या केवल लोहनी का बनाएं, कौन से यहाँ पर टीन शेड यानी चादर डालें, सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। तो हमारा आप देख रहे हैं काम Riconstruction ka kam start हो चुका है। Riconstruction इसलिए क्योंकि हमारे यहाँ पर लकड़ी का फार्म बना था, जो भी हमारे पुराने व्यूअर्स होंगे उनको पता होगा। तो हमने इसको तोड़ के लकड़ी सारी हटा के अब लोहे के पाइप और टीन शेड से हम इसको बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने ये जो पाइप आप देख रहे हैं तीन बाई तीन बाई तीन के हैं, ठीक है, गोल पाइप हैं, छब्बीस के जी इनका वजन है। इनको तीन फुट हमने नीचे ज़मीन में गाड़ दिया है, ठीक है। उसके बाद जो यहाँ पे आसपास चार दीवारी हमारी थोड़ी बहुत टूट गई थी, उसको हमने फिर से बनाई है। और पूरा इसमें बनाने के बाद में इसमें हमने बोल्ट वगैरह लगा दिए हैं, जिससे कि हम जाली इसी में बांध दें, क्योंकि हम कीले वगैरह नहीं लगाते हैं, इसमें दीवारें थोड़ी हिल जाती हैं। पहले से ही हम इसमें बोल्ट सेट कर देते हैं, जिससे कि कोई जाली कसने में समस्या ना आए। और ये जहाँ पर मिस्त्री आपको काम करते आप देख रहे हैं, ये वाला पक्खा है हमारा, जो चौड़ाई वाली होती है वो वाला पक्खा है ये। इसमें हमने तीन पिलर लगाए हुए हैं अट्ठाईस फुट में, वो हमने लगाए हैं ग्रेट के, उसको हमने तीन तीन उसमें सरिये लगाए हुए हैं ग्रेट के, ग्रेट के खम्भों में। इनमें जो आपको खम्भे दिख रहे हैं इनमें हमने तीन तीन सरिये और रिंग डाल के ये इस तरह का हमने पक्खा बनाया हुआ है। पक्खा मीन्स जो चौड़ाई वाली दीवार होती है, और जो लंबाई वाली दीवार है उसमें आपको दिख रहे हैं ये सारे पाइप हमने गाड़ दिए हैं, तीन बाई तीन के हैं, छब्बीस के जी वजन में है, बीस किलो का आता है, तीन फुट नीचे गड़े हुए। इस तरह से हमने इसकी साइड बनाई है, साइड है जो चौड़ाई वाली साइड होती है, दोनों साइड इसी तरह से बनाई, क्योंकि हमारे यहाँ आंधी वगैरह बहुत आती है। तो इस तरह से हमने फार्म का मॉडल इस बार तैयार किया है। उसी साइड में है, उत्तर दक्षिण है, लेकिन इसे हमने अब की बार बहुत ही मजबूती दी है।
जहाँ आया ना कर दे।
दरवाज़ा ऊंचा किया है, साइडें ऊंची की हैं, पहले छः फुट थी, अब की बार हमने सात फुट की हैं। बीच में पहले नौ फुट था, अब की बार बीच में हमने ग्यारह फुट किया है। चौड़ाई जो हमारी अट्ठाईस फीट थी वही रहेगी, क्योंकि हमने जो तीन साडा तीन चादर हैं वो पुरानी वाली रखी हुई है।
ये आप देख रहे हैं, ये सात फुट हमने यहाँ की लेंथ रखी हुई और यहाँ की ग्यारह फुट। अच्छी खासी खासी हाइट हमने इस बार कर दी और मजबूत हमने इसमें पाइप लगाया हुआ है। और साइडें हमारी पूरी तैयार हमने कर ली हैं और जाली वगैरह हमारी पुरानी ही रखी हुई है। तो इस तरह से हमने इसको पूरा बनाया हुआ है और इसमें देखिए फिर हमने इस पक्के पर बीम डाल दिए और उस वाले पर भी बीम डाल दिए। तो इस तरह से यहाँ तक अभी तक हमारा काम हो चुका है, जो आपको दिखाई दे रहा होगा। इतना बेहतरीन तरीके से हमने अब की बार बहुत ही मजबूती से, यानी कि रातों में आंधी आए कुछ भी आए हम आराम से सो सकें। क्योंकि अगर आपका फार्म कमज़ोर बना है तो अगर आंधी आती तो आपको फिर नींद नहीं आएगी, पानी आएगा तो आपको नींद नहीं आएगी और नुकसान भी बहुत सारा हो भी जाता है। तो इस बार हमने बहुत बढ़िया तरीके से फार्म को बिल्कुल कंप्लीट किया है, जो कि आप देख ही सकते हैं।
है नहीं।
ये उत्तर दक्षिण साइड का जो है पक्खे हमने दोनों दीवारें इतनी मजबूत बनाई हुई हैं, इस तरह से आप जो देख रहे हैं तीन इसमें पिलर दिए हुए हैं बेहतरीन, और अच्छे खासे नीचे तीन फुट हमने ग्रेड से गाड़ दिए, ठीक है। तो इस तरह से ये काम हो चुका है। और आगे का पूरी वीडियो और इसका पार्ट टू बनाएंगे, जिसमें हम इसके आगे का पूरा काम आपको दिखाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।